नमस्कार साथियों, इस वीडियो में हम बात करेंगे आखिर क्यों ATM से गायब हो रहे 2000 रुपये के नोट। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जाके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। पिछले कुछ समय से मार्केट में 2000 रुपये के नोट बेहद ही कम नज़र आ रहे हैं। नोटबंदी के बाद रिजर्व बैंक ने 2000 रुपये के नए गुलाबी नोट जारी किए थे। हालांकि पिछले कुछ समय से ये नोट लोगों के हाथों में बेहद कम दिख रहे हैं। इसके पीछे एक बड़ी वजह है। आपके हाथ में आखिरी बार 2000 रुपये का गुलाबी नोट कब आया था? दिमाग पे ज़रा जोर डालिए कि आखिरी बार आप कब 2000 रुपये का छुट्टा कराने के लिए इधर उधर घूम रहे थे। शायद लंबा वक्त हो गया होगा, क्योंकि हमारी करेंसी का सबसे बड़े नोट का सर्कुलेशन इन दिनों कम हो गया है। तो आइए जानते हैं कि आरबीआई की इस पे क्या रिपोर्ट है। रिजर्व बैंक ने अपनी सालाना रिपोर्ट में इसे लेकर बड़ी जानकारी दी है। रिजर्व बैंक की वार्षिक रिपोर्ट में 2000 रुपये के नोट की कमी को लेकर बड़ी वजह सामने आई है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की वार्षिक रिपोर्ट के मुताबिक वित्त वर्ष 2019-20, वित्त वर्ष 2020-21 और वित्त वर्ष 2021-22 में 2000 रुपये के एक भी नोट नहीं छापे गए हैं। इस वजह से बाजार में 2000 रुपये के नोट का सर्कुलेशन कम हो गया है। अब जानते हैं कब जारी किए गए थे 2000 रुपये के नोट। नवंबर 2016 में हुई नोटबंदी के बाद 2000 रुपये के नोट को रिजर्व बैंक ने जारी किया था। 8 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऐलान के बाद 500 और 1000 रुपये के सभी नोट चलन से बाहर हो गए थे। इस करेंसी की जगह रिजर्व बैंक ने 500 और 2000 रुपये के नए नोट जारी किए थे। रिजर्व बैंक का मानना था कि 2000 रुपये का नोट उन नोट की वैल्यू की भरपाई आसानी से कर देगा जिन्हें चलन से बाहर कर दिया गया था। रिपोर्ट के अनुसार 2000 रुपये के नोट को जारी करने से बाकी नोटों की जरूरत कम पड़ी। अगला पॉइंट है, क्या बंद हो गए नोट? 31 मार्च 2017 को सर्कुलेशन वाले नोट की वैल्यू में 2000 रुपये के नोट की हिस्सेदारी पचास दशमलव दो फीसदी थी। वहीं 31 मार्च 2022 को सर्कुलेशन वाले नोट की वैल्यू में 2000 रुपये की नोटों की हिस्सेदारी तेरह दशमलव आठ फीसदी थी। हालांकि रिजर्व बैंक ने 2000 रुपये के नोट को बंद नहीं किया है, लेकिन इसकी छपाई नहीं हो रही है। अगला क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि कब से नहीं हुई छपाई, तो आइए जानते हैं। देश में 2000 रुपये का नोट सबसे ज़्यादा चलन में वर्ष 2017-18 के दौरान रहे। इस दौरान बाजार में 2000 के तैंतीस हज़ार छः सौ तीस लाख नोट चलन में थे। इसका कुल मूल्य छः दशमलव बहत्तर लाख रुपये करोड़ था। 2021 में मंत्री अनुराग ठाकुर ने लोकसभा में ये जानकारी दी थी कि पिछले दो साल से 2000 रुपये के एक भी नोट की छपाई नहीं हुई है। दरअसल सरकार आरबीआई से बातचीत करने के बाद नोटों को छपाई के लेकर निर्णय करती है। अप्रैल 2019 के बाद से केंद्रीय बैंक ने 2000 रुपये का एक भी नोट नहीं छापा है। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। तो ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।